आ सिंगल फेस टांस्फोंबस सो मां सँथे पेल हो तुमिंगल फेस ट्रांस्फोंबस अ주 पिरेशन से सुथे लाओ चाहे ओ, RRDJ वोई, GEP वोई, PGVC老 वोई, MGBC老 वोई, DGVC老 यह मा सिंगल phase transfer वोऊना एकजम्पल आवैच छे ए एकजम्पल टॉंस रेश्यो पर जयों करशे के वैलटेट रेश्यो परID रेश्यो पर जयों सिंगल फेस ट्रांस्पोवर नी एक्वेलेंट सर्कीट बराबर शे ए सर्कीट उपरना एक्जामपल खनी वार एंसी क्यों मा पण आउता होई छे अन्य जिटीविनी एक्जाम मा तमें डिप्लोमा ना स्टूडेंट वो तो जिटीविनी एक्जाम नी थीरी पॉर्शन मा मुचल इंडेक्शन उपर काम करें के नहीं बूशिंग नूँ काम सूँ अवे नी लेवल थोड़ूक अपग्रेड दियु छे लेवल अपग्रेड मींस पेला सो माथी 5 के 10 टॉप क्वेश्चन अथा परन्तु हवे नी कॉंपेटिटिव एक्जाम मां 50 के सैंट मां टॉप क् क्वेश्चन बेपर करूओँ ओई तो नियुमेरिकल बेज बेज बडेटिव पुच्वा अवक्रेड नुमेरिकल बेज क्वेश्चन पूच्वा होई तो आपड़े सिध्वा न साथ व सौधे ब्य टोपीक उपर धाय सके तो के पेलो क्यू चे ट्रांसपोंगा बराबर बीजु, इंडक्शन, मोटर तो आपड़े प्रिवियसली ट्रांस्पोर्न अगना बदा एक्जांपल जोए अवे आजे अपटे ट्रांस्पोर्न ना एक्जांपल सेरीस ना अगन वदर्शू अन्ना एक्जांपल जोईशू तो पेलो एक्जांपल छे सिंगल पेज ट्रांस्पोर्न अगया जुओ मित्रो ट्रांस्पोर्न कोई पन एक्जांपल वोई एननी रकम मां 75% तमने आंसर आपी दिदोलो वोई शे बराबर छे 75% आंसर तमारा कोई पन रकम वोई तम गणा वित्रो नो पेश्च नतो का ट्रांस्पोर्न ना एक्जांपल तम बो मस्तरी दे कराओ छो परन्तु रकम जनी इंटर्प्रेट करवी ये नो महत्व नो पाग छे बराबर छे ट्रांस्पोर्न ना एक्वेशन कही आवा परवा क्यारे यूज करवा आप रो टार्गेट शे पेला आपने इंटर्प्रेट करता ओड़ू चोई आपटी रकम माज मैक्सिमम बस्तू छे आमा कोई सपोज मैस नी जेम आउतू नथी बराबर छे तो यहमां पे बराबर छे तो केतला वोल्टेज उपोर जोडवा मावे 0.25 पोस फाई आपी दिदेला छे 3 एमपीर आपी दिदेला छे टांस रेशियो आपी दिदेलो छे अवे जो ट्रांस सेकंडरी वैंडिंग मां 15 किलोवोट नो पावर 0.8 लेगिंग पावर फेक्टर पर आपे तो ब्राइमरी किम्मत वाडा प्राइमरी नो प्रवाहनों पावर फेक्टर शो तो यहले प्राइमरी माप वन उचे आपन आइ वस्तू गई एपी एम तो के एन केटला ही पाव त्रोन एमपेर आटली उसतू आपन ने आपी जीदे चे प्राइमरी स्टेज मां प्राइमरी स्टेज मां आपी जीदा अंड कोस 5.25 अब आई मू छे तो यहनू एक्वेशन शो चे मेगनेटाइजिंग कराटनों आई 0 sin 5 बराबर शे आई 0 sin 5 आई मू नू आई पे बराबर से सेकंडरी नी पावर फेक्टर लोड 15 किलोवोट आपी दितो कोस 5.2.8 पावर फेक्टर बीजू आई पू पावर फेक्टर 1 हाई आई 0.25 इनिशियल आई पो कोस 5.2 अलग लेवान हू छे खास दियान राग जो पावर फेक्टर आई या बे आपेला छे पेली कंडिशन माटे अलग बीजी कंडिशन माटे पन अलग बराबर से बे अडला बल्ली था आई नहीं खास दियान राग जो दरेक वक्टे दरेक पावर फेक्टर माँ बे वसको आपे दिते राबर बे कंडिशन आई पी तो आमां आपने प्राइमरी करंट आई 1 गुत अनों की तो अने कोष फायव पॉइंट फ्वेंट फायव अपिल आचे तो यह आउपर थी शूव फायव फैल फायव जीरो थी साहिन फायव जीरो पर थी साइन फायव जीरो विड़ी ते मड़े मीद्रो तो मैं तमने किदू तूओ आना उपर थी 50 बराबर पोस इन्वर 155 यह संदिरो आएक है678 बाइबर स्क्रिंसोट ले लो23 मात एंग सूट चूट अब मेगनेटाइजिंग करांट नो फेलो जी एक्वेशन में तमने की दुगो मेगनेटाइजिंग करांट आई मुव बराबर आई 0 sin 50 आई 0 आपने आपेला चे 3 एमपीर sin 50 गेटला चे 0.968 तो मेगनेटाइजिंग करांट ने वेल्यो 2.9 एमपीर छे न मिलो एकदम सरवर्ट एकदम सेलो एक्वेशन चे आई याँ तमने आपेला चे cos 0.25 ने माईगा चे मेगनेटाइजिंग करांट तो मेगनेटाइजिंग करांट नो एक्वेशन सूँ चे तो मेगनेटाइजिंग करांट बराबर I0 sin 50 हाई equation छे तो आपने आपने दिदेला छे cos 50 cos 50 उपर थी 50 मेड़ो 50 उपर थी sin 50 निकिमत बढ़ो sin 50 निकिमत बढ़ीगे पच्छे आपने आपने दिदेला छे i0 3 ampere आपेला छे तो बेनो गुणा कर करना को 3 multiplied by 0.968 तो आवे छे 2.9 ampere that is our first target समझें क्यों मित्रों हम आपने बे एक्वेशन बे आवस्तू कही रिए cos 50 उपर थी 50 मेड़ो 50 उपर थी sin 50 मेड़ो sin 50 निकिमत बढ़ीजिंग करन्ट आपने एक्वेशन मा मुई कू एक वा रिवाइस कर लिए स्क्रीन सोट ले लिए और आतमरे lecture note मा लगवानू छे जो मेक्रिकाइजिंग करन्ट रिप्रेशन करता हो तो आव धीमेधी में था से step by step आवस्तू आवस्ते बराबर शे अवे वीजू सूं की दो तो क्या primary current नूँ पावर फेक्टर मेड़ो पावर फेक्टर आपी दिदेल छे primary current मेड़ो अवे अपने वोल्ट ट्रांस रेशियो आपी दिदेल बराबर ट्रांस रेशियो आई पो तो ट्रांस रेशियो बराबर सूं था से V1 बाई V2 बराबर N1 बाई N2 तो V1 आपी दिदेल छे, कितला छे, अग्यार 100 V V2 मेड़ बना छे, ट्रांस रेशियो N1 बाई N2 आपी दिदेल छे अग्यार 10 M1 बराबर से, 10 M1 ट्रांस रेशियो आपी दिदेल छे ताना उपरती इसमों धसे V2 नी किम्मत अग्यार 100 V2 करता अबने तो सों थसे अग्यार्षो बाइंगा दस तो 110 वोल्ट सेकंड्री वोल्टेज मोडे शे बराब शे आपड़े माईगो ना थी सेकंड्री वोल्टेज पर रंतु अवे कोस फाई जीरो आए पंदर किलो ओटा पी दिदा वी टू आई पा आई टू मेडवान अचे कोस फाई के आई पा पंदर किलो ओट नो लोड बराबर शे वी टू हमना मेडवा एक्सु दस आई टू मेडवान अबाकी शे अनकोस फाई टू पाई यार्ट जोजो मित्रो पावर फेक्टर बीजू लेवानू छे 0.25 लेता नहीं एकला माटेज आपड़े बीजी सर्किट माँ सप आई टू आपनो टारगेट शे कोस फाई टू रखम में बीजी वेवार पावर फेक्टर आपे लूँ छे तो पावर फेक्टर आपे लूँ छे 0.8 तो आमाती आई टू ने करता बना ओओ तो सूध से आई टू बराबर बंदर जार ना चेत्मा 110 ना चेत्मा 0.8 तो आना अंसर के दला हुसे 116.4 एंपेर बराबर छे 170.4 एंपेर बराबर छे 170.4 एंपेर बराबर छे एक फेजर डाग्राम ट्रो करिये फेजर डाग्राम माँ आई 0 एक सुपर वोल्टेज और आई अक सुपर पर ना वोल्टेज आपिये तो आने फ्लक्स फाई आपिये बराबर छे तो आया फेजर आई 0 बराबर आम आप 3 एंपेर हो जोई आई 1 19.47 एंपेर बराबर छे एना उपर थी आई 0 और आई 1 नो सुथा से 70.04 बराबर छे एना उपर थी कोज 5.1 मट से कोज 5.0 मट से आने त्यारे आई एक्जाम्पल स्केल थी करेलो नथी बराबर छे सौथी पिला तमारे V2 करिये तो 110 वोल्ट YX उपर नीचिल लेवाना वीवान और 110 वोल्ट उपर बराबर छे आई स्केल थी करेलो एक्जाम्पल नथी बराबर छे आनों माप आपड़े जरूर करती नथी प्रन्त उच्छता यह आपड़े बुक माँ आपे लुचे एतले लेए शी बराबर छे अवे अगर जाहिए तो कोज 5.0 आपन ने आप बेलेंस करेंट आई टू डेस सुधी है तो ए सोधु आमाटे सुँ एक्वेशन चे तो के V2 I2 दमने खबर अच्छे V2 I2 बराबर V2 V1 I2 डेस बराबर सेकंडरी नों बेलेंस करेंट आचे रिफर्डेंट टू प्राइमरी साइड बराबर छे एक्वेलेंट सर्किट नी य यह तामा थे रिजो ए प्रिवेश लेक्चर मां यह मां आपड़े आई एक्वेशन बने गया V1 I2 डेस बराबर V2 I2 डेस रिफर्डेट टू प्राइमरी साइड रिफर्डेट टू सेकंडरी साइड बे एक्वेशंपल बे थीरी मां प्वधा करांट नाइक्वेशन वोई वोल्टेट ना एक्वेशन वोई काई साइट रिफर करो छो ये वस्तुनों चेंज आउस ब्राबर छे आएक्वेशन छे ता आएक्वेशन मा आपड़े की मत मुख्ये तो V1 अग्यार्स वल्ट, I2 डेस मेडव वान हो छे प्राइमरी मा थी वे तो सेकंडरी नो बेलेंस करण्ट गो तो अपने रकम मा माईगू छे या प्रो टार्गेट छे V2 110 वल्ट ने, I2 116 अम्पीर नो करण्ट छे तो बराबर छे तो आमा थे I2 ने करता बनाओ तो सूंत से आईटू ने करता बनाओ तो आईटू डेस बराबर 70.04 अम्पीर आवस्तु थे कि मित्रो आवस्तू ने आपड़े आईलाइट करवानी शेक्या तो कहा फेजर डायग्राम मा फेजर डायग्राम मा आईटू बराबर 70.04 यह लिदे लो छे बराबर शे I1 197.2 हवे I0 अने I2 ना कोसाइन कमपोनेंट लए तो एलेके X आउक सूपर ना कमपोनेंट तो सुनु थासे बही ना तो कहा I1 कोस फाइब बराबर शनु थासे I1 तो हवे आईटू जूओ हवे फेजर डायग्राम नी जरूर पर से बराबर शे I1 क्यों मड़े छे तो कहा I1 तुमारो I1 चे बराबर शे तो I2 कुन हो छे तो कहा I0 कोस फाइब बराबर शे यह मड़े बहीना X आउक सूपर ना कमपोनेंट लए तो ना कमपोनेंट लएे तोक I1 कोस फाइब अबराबर शे आज कोसाइन कमपोनेंट लीदा I0 अने I2 ना तो एक I1 नो क्यों मरग कमपोनेंट मरसे कोसी क्यों मरसे आईबर अगळी वैल्यू के लिए гр तो आई 0 नी वेल्यू केटली छे आपने त्रोन आपी दिदेली छे कोस 50 नी 0.25 आपी दिदेले आई 2 डेस हमना जापड़े में डूआ केटला 70.04 बराबल छे साइन 5 2 यहां मित्रो खास द्याद डग जो कोस 50 अना कोस 52 आपने आपी दिदेला छे 0.8 विजी वार जे पावर फेक्ट राइप उपके लिवार 0.25 पावर फेक्ट राइप उथू बिजी वार 0.8 पावर फेक्ट राइप उपके ले ने कंबीनेशन करी अन्ने मैडो छे एकस नों कमपोनन्ट शूह तो कि i1, cos, 51 बराब शे जिया आपने i1 मेडो नती क्यों कमपोनन्ट मेडो i1, cos, 51 बराब शे तमने खबर रचे कि x नेव इकस नेव इकस उपनना कमपोनन्ट लेए sin गमपोनन्ट x उपननों कमपोनन्ट लेवो है तो cosine component ने y e x उपनो component लेवो है तो sine component बराबर शे तो कहा I 1 sine 51 बराबर स्नु दसे तो कहा I 0 sine 50 plus I 2 dash sine 52 बराबर शे तो आना उपर थी I 0 नी किम्मद तो के लिए शेत्रह आन बुगी दिधी sine 50 नी तो कहा I 0 नी किम्मद IP थी 0.25 एना उपर्थी साइन 50 निकी मत 0.968 बराबर छे प्रिवेशली तमने गणी बार समझाई हूँ छे के कोस 50 निकी मत एपी एना उपर्थी 50 निन एना उपर्थी साइन 50 निन बराबर छे गणा केलकुलेटर मां डाहि रख था ही जे पने ये पना तमें करी शको जो आई टूडेश निकी मत आपड़े मेड़े लिजे 70.04 पोस 52 निकी मत 0.8 अब लिजे साइन 50 निकी मत केली था से 0.6 तो आ येनो साइन कंपोनेंट मेड़े बराबर छे प्रो तो आ एक नो एक साउक्स लुपर नो कंपोनेंट मेड़े आ कंपोनेंट आए मढ़ी गयो शे मित् एक मढ़ी गयो एक ज़ मेटो मित्रो तमने डिस्क्रिप्ट्ट ना डीटेल एनालेस समझाओ के कही रित्ते शे के आएकस अखस आएकस ब्राबर महर्या कलरούμε चेंज करीना तमने समझाओ उपर से कापड़े पेला आएकस अखस उपर पो च्छी बगें आप ए अगे बंगांण मिड़ो तो पेजराँ डंस स्यराइब टो आ स्य्छित ऑनudा फोल स्यd Greater अपन्य एकसर युप्सक्स होघ्थ ही गयाता स्यी प्लच साइवलस्य थight बंगाता स्यर्ड निखता सफ्यों स्यांगोर। तो के 14.38 I1sin51 बरबर 13.33 तेलकुलेटर मा अंसर चेक करशो है ले 19.47 अंसर आउसे आ मागे लो आपड़ो primary current शे आपड़ो target शे once again मित्रो revise करे लिएक आपड़ा example मा तो में वस्तू कही बरबर शे कई के वस्तू कही दी तो आपने primary current direct मढ़े अमनो तो direct मढ़े अमनो तो तो सूँ करशो मित्रो target आपड़े target क्यो हो तो magnetizing component easily मढ़ी गयो हवे I1 गोत्वानो तो I1 कोई पन काड़े आपन direct मढ़े अमनो तो तो पेला हूं के रोएनो cos component गोईतो पच्छे एनो sin component गोईतो आना I mu magnetizing current मेड़ों आमाटे सूँ के जो तो के direct equation मेड़ों I0 sin 50 तो I0 निकी मत सूँ छे मित्रों तो के 3 sin 50 निकी मत सूँ छे मित्रों तो के 5 0 आपन आपी दिदेल ना थी पर अपन पोस 5 0 आपे लाओ छे 0.25 एन आपड़े sin 50 मेड़ों sin 50 मेड़ों एकि मत मित के ले magnetizing current मेड़ों बराबर चे अवे अगेन आतली वस्सु काई रापचे आपड़े नेक्स्ट टार्गेट सूँ छे तो के I1 I1 डाइरेक मड़ मोडेम नथी डाइरेक मोडे तो सूँ थाए तो के V2 मेड़ों पेला V2 मेड़ों से नावपधी टर्स रिष्यों अन प्राइमरी वोल्टेज आई नावपधी V2 मेड़ों बराबर चे V2 मेड़ों लिदा पच्छी I2 मेड़ों I2 मेड़ों पच्छी आपड़े एक फेजर डाइग्राम ड्रो करिए I0 और I2 अपड़ी गोलासे तो यदनो रिजल्टन की hey As I1 मढ़े तहो आइवान डैरेक्त न अओ अमले तो पेला यनो x चुपनों कोंपोननटalso is फच्छी ाइवाई अक्सुपनों नो component गोति ए तो का x हुपनो आई y हुपनों कोंपोननुन गोंता बराबर चेंग कोई ता रिजल्टन आम थाशे तो यह रिजल्टन में डूद परबर चेंग तो यह सब्सक्निख बनें डूद चेंग रिजल्टन में से स्केल नोट चु स्केल एकजर्ट स्केल मां ग्राफ द्रो करेलो नथी बिराबर खें डाफ ड्रेक्ट आपड़े बूप माथे लितेलो चe अब फोस्त अपल अपला चे तो यह ना उपर्थ्य जाना तो यह वहं पर थे साइन फैं फैं टू मीढ विँल्यों तो एना उपर थी तमने मड़ से i1 नो cosine component आने i1 नो sine component तो एना उपर थी i1 ने आपने value मड़ से तो मित्रो आखास एक्जाम्पल जे ईनी एक्जाम्पमा पन खुछाई छे आने आहमा काई नथी हक्ता साईन को साईन हने वोल्टेज ना एक्वेशन तमने आवडवा चोई बराबर शें हवे नेक्स्ट सुँ खर्शों हवे पावर फेक्टर मेडवानू गिदु तो primary power factor cos51, cos51 हवे आपने टार्गर प्राइमरी करन्ट मड़ी गयो शे एक दुरूरत मित्रों primary power vector i1 तो मढ़ी जावे next जो एनो प्राइमरी ईनो power factor मेढ़ आनुकिए तो एनो power factor केटलो धसे cos 5 1 cos 5 1 बराबर सुँ थसे i1 cos 5 1 नि value शे और i1 नि value शे तो एना उपर दाईरेक ले ले लिए 14.38 i1 cos 5 1 i1 नि value 19.47 division कर सो cos 5 1 नी value legging प्राइमरी पावर फेक्टर नी प्राइमरी करंट नी विल्यू मेड़ी प्राइमरी पावर फेक्टर नी विल्यू मेड़ी ब्राइमरी पावर फेक्टर नी विल्यू मेड़ी ब्राइमरी प्राइमरी पावर फेक्टर नी विल्यू मेड़ी ब्राइमरी जोई ए नेक्स्ट आशे वोई पन कॉंपितिटिव एक्जाम आशे फटापट शोल था जाए जासे ब्राबर शे अटले त्यार तापड़े इनिशियल स्टेज मां ची जारे टाट्स रेशियो फोर चे टाट्स रेशियो एकले फोर जे बराबर शे अवे बिजू लोड उपर चार अम्पियर उच्छा सिंगल फोर च्रांस्पोंबर टांस्ट रेशियो चार चार चे फ्रामरी वैंडिंग ने वुल्टेज वी वन कैटला पेलाँ चार्टो वोल्ट मैग्नेटाइजिंग करांटनी की मत्सो थो Rahmen लोज अने मैगनेटाइजिंग करांट तो मेगनेटाइजिंग करांट फीवेशन लिया विवेशन अब आइ। इसओं यह पपे leverage ब्रुट स्वेट यू ऑपर है मेगनेटाइज़्ा हुएर्ट-फाइज़ान ओक लिए जीन से सि है चैंज हो सब्रीक पराइमे अधाद अलग क्यों से अमझे थैंज चॅर अलगेंग को शारं टार्गेट शूं शे मित्रों आपनों टार्गेट शे डबल्यू आए आरोन लोस कंपोनेंट है ने मेगनेटाइजिंग कंपोनेंट अब इन्हाइ एक्वेशन तमने आवडे छे जरा याद करों जी है आई म्यून नुत में तमने अमलाच कितों आई जीरो साइन फाइ जीरो बराबर छे हवे ट्विस्ट थोड़ोग चेंग छे बराबर छे एन्ये बिजी एक कंडिशन कि दी के जो ट्रांसफोर नो साइट हैंपियर नो करांट यूनिटी पावर फेक्टर उपर आपे तो प्राइमरी करांट प्रिवेज एग्जांपल अतो एवोज एग्जांपल प्राइमरी करांट आई वन अनने प्राइमरी नू पावर फेक्टर उप आपे एक्जांपल मा यूज कर सो V1 तोके आपी दिदा 400 वोल्ट I0 तोके 4 एमपीर आपी जिदा Cos 50 तोके 0.26 आपी दिदेला शे तो आपन आयरोन लोस मड़ी जेसे परन्तु खास याद राग जो आए एक्वेशन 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 मा याद आओ जरूरी शे 3 वस्तु तमरी सामे आपी दिदेला शे I0 चार एमपीर आपी दिदेला शे Cos 50.26 लेगिंग पावर पेक्वेशन उपर अकम आपेलू जे कला आन्नू 3 नहींनू मल्टिपलिकेशन कर सुवेटले I0 लोस डाइरेक्वेशन मड़ी जेसे तो केरलो आपो V1 नी चार शोल डाइपा I0 चार एमपीर पोस डाइरेक्वेशन शोल करो तमारे केलक्यूलेटर यूज करवानू छे केलक्यूलेटर मा एक्जामपल ना क्वेशन वेरिफाई करवाना छे आएक्जामपल मा अंसर आटलो आवे छे के नि आने कॉम्पीटिटिव एक्जाम मा कई रिते करशो मित्रो कॉम्पीटिटिव एक्जाम मा कई रिते ना करवानू वे बराबर शे यह सु्हम्पीटिटिव एक्जाम मा चार्षो बराबर ale इस और चार्षो रहा ना करवान गुना क्रवा कई रिते करशो मित्रों फास्टः पॉर्वर्वड चे चार्सों वीना चार आईंगे चाव ऊअटा सो यह है, 0.26 के रहले है, चारसोगीना 4, ग्विना 26 छे, तो यह रिते कर शूँ, 420, ग्विना 26, दिएड़ रहा हिते हैं, ग्विना 26, दिएड़ पाई 100, 00 के शेला हूँ, 446 जा, 26 मल्टिप्लाइट बाई 16, यह तमरो अंसर रहे से कितलो आंसर छे तार्सों ने सोड वोड या आईरों लोस कंपोनेंट छे अवे वीजो तमारे कुतवानों छे मेंगनेटाइजिंग करन्ट मेंगनेटाइजिंग करन्ट नो इक्वेशन शूंचे मितरों तो कि को आई आई 0, sin 50 एना उपर थी तमारे सुंको तो अनुचे कोस 50 ने किमत सुंचे तो कि 0.26 छे अना उपर थी 50 बराबर कोस इनुवर्स 0.26 अना उपर थी 50 ने किमत मर से एनने sin 50 एकजाम मा डाइरेक्ट कर जो लेग sin 50 ने किमत के लिए मर से 0.966 बराबर थी अब ये मेगनेटाइजिंग करन्ट नो इक्वेशन शूंचे तो कि चाहिता है आए मियू बराबर ये 0,sin 50 ने किमत से 0.966 बराबर थी 508 6 आब सुन जाओ हो है तो सून इक्वेशन हो है खैना को प्राइबाँ सिन आफित ऐन्ड वित कोणार आप मर्ण, खैना है कंवे, हैंकिकshois, sabote, वं आधि साल्य के किनदे cya reviewing आप जोने हो 1 दिरिक है किक्वेशन कंवाई है कंवे, आई पो होई नहीं मासी वोल्टेज के करांट मा जाऊ हो होई लो, तो सुम इक्वेशन आवे भी बाई ब्रापर एन वन ऐन टू बरापर सुम आभे i2 बाई i1, ready? आई उक्वेशन आवे, तो ती आपने सुम आप दिदे लो शे इन वान बेन टौ आप दिदे ला चे प्राइमरी ओल्ट आप दिदे लेना उपर दी वी टू मेड़ वान आचे वी टू कुस्अ है एन वन बेन टू फोर आप लाचे फोर आप लाचे लो फोर जम वन था यो मित्रो खास दियां ड़क जो चाहरा पिला जे आपंग्यांरे के सट ह्टलो आप देशे रहाँ प्राइमरीग करन्ट उसील आप प्रिबिए ड्याअइस ग्वेशन्स अपट्येशन थे इक्वेश्न च्वेशन CH चुँँ छे तो के V1 I2 डेस बराबर V2 I2 बराबर चे आहिए V1 चे आहिए V2 चे I2 डेस अना I2 सेकंडरी मां बेलेंसिंग करांट शूँँ चे ए जुँआ माटे तमारे एक्विलेंट सर्कित ओप ट्रांस्फोंवर नो वीडियो हास चुँआ पड़े बराबर चे तो क्यांए 400 वोल्ट V1 आपी दिदला चे I2 डेस मेड़ वाना V2 अना I2 बराबर चे ए वस्तु थे कि एम तो I2 डेस बराबर 15 पार मड़ें है हवें ीटं कोम्पोनेट नको साइन कोम्पोनेट फेला जे प्रेक्टीस कही रिये यह प्रेक्टिस करवान है I1 बराबर चे था थह कहा I0 कोस 50 I1 कोस 50 बराबर चे यह यह जिरो ऑलक्रा apocalypse यह ने की मत्मोऔको cos 5 0 निकी मत्तम नावड़े चे cos 5 2 निकी मत्मुको हवे unity power factor unity power factor रकम मा आपेलू चे cos 5 2 नि value आपेली चे cos 5 2 नि value केटली चे 1 बराबर चे cos 5 2 नि value 1 चे तो equation मा मुखी दियो रकम cos 5 2 नि value 1 चे unity power factor तो आनि value केटली आव से i1 sin cos 5 1 नि 100 अंपेर बराबर चे अवे unity sign वाड़ू लई तो सू था से i1 sin 5 1 बराबर i1 sin 5 0 i2 sin 5 2 10 बराबर चे अवे unity मुखी ये तो सू था से 4 multiplied by 0.966 plus 15 नहीं sin 5 2 0 था से क्याम के cos 5 2 maximum चे unity चे लैनि value 1 चे तो sin 5 2 नि value के लिए था से 0 था से लकोस 5 2 नि value ये 1 था है तो कि 0 2 5 4 5 6 5 8 5 ये रिते था से तो एज एर टाइम sin 5 2 नि value ये लिए से तो कि 0 sin 0 0 sin 2 5 0 sin 4 5 0 कोई पंजे कि ये ये बराबर चे तो sin 5 2 value 0 ता अना उपर थी i1 sin 5 1 के लो मेड़ू 3.86 एमपेर अगे sin याने cos component मढ़ी गया तो एनी equation शूँ था से तो कि i1 बराबर square root of i1 cos 5 1 square plus i1 sin 5 1 square ये हमें direct मुखे लूचे मित्रों तो तो ये तमारा माट homework शे बराबर चे तो i1 नू equation शूँ था से 16.46 ampere बराबर चे i1 नू equation ना 16.46 ampere बराबर cos 5 1 बराबर शूँ था से i1 cos 5 1 divided by i1 i1 नू equation शूँ चे i1 cos 5 1 किटला मेड़ा 16.46 बराबर चे i1 किटला मेड़ा 16.46 तो कि लाल लिया हुआ सूँ था cos 5 1 primary नू power factor 0.72 हाँ था कि आपड़ो primary नू current primary नू power factor राइट primary नू current primary नू power factor बराबर शूँ तो आए एक्जाम्पल सीरीज में आपड़े power factor primary current referred to secondary balancing current एब दिवस्तू जोई चो तमने या वीडियो गईम होँए अनने basic fundamentals थोड़ा गणाई clear थिया होई एक्जाम्पल कई रीते गणूँ हो एक्जाम्पल मित्रो गणवा थी आवड से वाच्वा थी आवड से नहीं कि तम्मार वीडियो जो सो एक्जाम्पल method ख़बर पड़ से का method थी तमारे करवाण होँचे बराबर शे परन्तु जेटली calculator आने हाथे प्रेक्टिस कर सो एक्लाज एक्जाम्पल आवड से तो थेंक्यू वेरी मच्च पर अटेंदिंग इस लेक्चर अने तमारे अभीडिया कोई फ्रेंड सो ए तो एनने पना आया वीडियो लेक्चर सेर कर जो थेंक्यू वेरी मच्च